नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 28 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है। क्रोधीनामा संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, ज्येष्ठ महीने की कृष्ण पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र पूर्व भाद्रपदा है, योग सौभाग्य है। दिन का जो करण है वह भव है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर पच्चीस मिनट से लेकर नौ बजकर सात मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर छः मिनट से लेकर बारह बजकर चौवन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजित मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर बारह बजकर तीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से लेकर पाँच बजकर पैंतीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा नेपच्यून के साथ युति योग करने जा रहा है, रवि के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार गुरु और हर्षल के साथ लाभ योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु और हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। लेकिन यदि आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हैं तो कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आ सकते हैं। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित बुध हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। आज के दिन आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा सा ध्यान रखना आवश्यक होगा। आज आपका मूड, एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और व्यय भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ध्यान रखिए, दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और काफी ज्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे इंट्यूशन आ सकते हैं, जरूर उस पर काम कीजिए। भविष्य में जाके ये इंट्यूशन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं, मित्र परिवार के साथ मुलाकात हो सकती है। सिर्फ आज के दिन कमिटमेंट प्रॉमिसेस की बातें बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। उसी प्रकार किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। ये तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। हालांकि आज के दिन घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। स्वास्थ्य की समस्याएं आज के दिन ज्यादा आ सकती हैं। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आज का जो दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आज के दिन अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो शॉर्ट टर्म में कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। वैवाहिक जोड़ीदार जो है उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य की समस्याएं छोटी मोटी सामने आ सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु हर्षि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके घर के जो लोग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। छोटी मोटी लाभ आज के दिन हो सकते हैं। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज जो भी अनुमान लगाओगे वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, थोड़ी ट्रैवलिंग भी हो सकती है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलेंगे। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। तृतीय भाव में स्थित गुरु हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार कुछ अच्छी इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकती है। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में है तो कुछ अच्छी इंट्यूशन आ सकते हैं, ज़रूर उस पर काम कीजिए। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हैं तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 28 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको यह राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। धन्यवाद।